तो चालू करते हैं आज की class को, आज की class की heading है application of vector edition, आज class की heading है application of vector edition आ रहे उच्छो screen ते तो हमने आपको vector edition method अगर से खाए और उसमें हमने थोड़े बहुत numerical भी आपको दिये बट एक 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 साब से दो तिन application है जो खास देखी जाती है फर्स्ट एक application आती है rain and man case rain and man case और लिखना है यह हाँ अच्छी लिखना है जब यार मैं बार बार आपसे एक चीज समझा रहा हूँ मैं जो भी चीज आपको notes से डिखाऊं इवन notes में नहीं अभी तो आपको सब लिखना है सब कुछ लिखना है भी सिराल जो भी applied अव सारी लिखनी है theoretical चीज है नहीं अभी आपकी सब आपको लिखना है हर एक चीज लिखो अच्छे से लिखो सिर्फ सिर्फ वो चीजे नहीं लिखनी जो rules वगरे हैं जो आपको सिर्फ notes से लिखाऊं जब notes में आपको कोई चीज पढ़ाऊ notes से तो वो नहीं लिखनी बोलो, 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 और अगर कोई ऐसी हो, जिसमें मैंने सिर्फ टॉपिक खोला, यहां पर टॉपिक खोला, उसके बाद मैं इस टॉपिक को छोड़ दिया, और मैं खुद उसको पढ़ाने लग गया, तो उसमें आपको नोट से नहीं देखना है, सिर्फ जो मैं पढ़ा र आँगा, आप खुद लिखोगे, नोट सिर्फ इस टी है, ताकि आपको लिखने में कुछ गरबर हो जाए, या आपको पैली करना हो, या कुछ करना हो, उसके लिए, समझें नहीं समझें, बोलो, बोलो, किसी को डाउट, कोई भी theoretical चीज होगी, उसको मैं सिर्फ आपको नो समझाई है, तो इसका मतलब सिर्फ या आपको याद करनी है, नोट से, कोई दिक्कत बचो, बोलो, इवन आप हर टॉपिक में चीज पूछ सकते हो, इवन, मोस्टली जिए 99% टॉपिक आप खिलाल के हैं, या आपको लिख के, खुद ही लिखने, जो मैं करार हो, उसको सीख बारिश नीचे आ रही है, कैसे आ रही बारिश, इससे क्या बोलेंगे बारिश बोलो, इससे क्या बोलेंगे बोलो, बारिश आ रही है, वर्टिकली डाउनवर्ड, आजको बारिश का मोस्टम है, और मानलो हवा चल जाए, हवा चल जाए तो क्या होगा बारिश का अंगल ब यह हो गया, velocity of wind, यह हो गया, velocity of rain, इसको vector form में दिखाया, बच्चे करें सर, ऐसे कैसे दिखाया, इसमें यह matter नहीं कर रहा है, आप vector को कहां रख रहे हो, इसमें matter यह करता है, direction क्या है, क्या रें नीचे आ रही है, यह नहीं आ रही है, कोई बच्चा बताए, क्या गलर रोग क क्या मान लो, wind right side चल रही है, तो बारिश कैसी हो जाएगी, तिर्ची आएगी, कैसे आएगी, ऐसे आएगी, तिर्ची आएगी मुपे, और यह तरीके से क्या हुआ, resultant, capital लालिक दो, हमारे नजरों में क्या हुआ यह, resultant, ठीक अच्छो, तो actually क्या होता है, अगर हवा नही बारिश तेजी से मुप आने लग जाती है, यहाँ पर हमें दो चीजें निकाल ली होती है, दो चीजें, first, resultant velocity क्या होगी, मतलब किती स्पीड से बारिश हमारे मुपे छोट करेगी, लिखना है, अच्छो, सब लिखना है, मेरी बात समझो, तो theoretical चीजें, जो सिरिफ होती ह अच्छे से लिखो, यही पढ़ना है, इसी से पढ़ना है, कुछ extra नहीं पढ़ना इसके लावा भी दिलाला को, दूसरे यह, कितने angle पे umbrella को hold किया जाए, और अपनी language में लिख लिया करो हिंदी में, कोई चीज लगे कि भाई मुझे देख के नहीं समझ में आएगी, तो उ पहला कि कितनी velocity से rain आएगी, दूसरा कितने angle पे umbrella hold करें, देखो कितनी velocity से rain आएगी, उसके लिए तो हम formula यूज करते है, resultant वाला, under root, a का स्क्वार प्लस b का स्क्वार प्लस 2ab का स्क्वार प्लस 2ab का स्क्वार, तो resultant को हम लोग vr, capital R लिख दिया हमने, capital R for resultant, एक हो गया velocity of rain का स्क्वार, एक हो गया velocity of wind का स्क्वार, आगी क्या होगा बच्छे बता हो, आगे क्या होगा? Plus Plus zero बता उ, अची, अल्यका क्यों? सर, क्योंकि Cos 90 देकरी, 0 क्योंकि rain और wind में angle 90 है और cos 90 क्या जाते है, 0 हो जाता है, तो यह resultant velocity होगी, यह formula होगी, किसका resultant, कितनी speed से हमारे मुझ पर पड़ेगा, उसे कहते है resultant velocity, यह तो ही हो गया, अब दूसरी चीज है, तो first चीज होगी, दूसरी चीज है, कितने angle पर umbrella को hold करना, यह निकालना, angle क्या हो, तो इसके लिए क्या करना है, अच्छो, वेक्टर को उठा पटक की जा सकती है, तो दूबार समय ड्रॉ कर दोओ, दूबार समय ड्रॉ कर देता है, यह हमारा vw है, यह हमारा vr है, यह हमारा vresultant है, तीन चीज हमने ड्रॉ की, हमें angle यह निकालना है, अच्छो, actually क्या होता है, देखो, अगर बारिश simply vertical आती, तो मैं अमरेला को ऐसे hold करते हैं, ऐसे, simply, अगर हवा नहीं चलती, तो मैं अमरेला को ऐसे hold करते हैं, ठीक है, अब कैसे hold करेंगे, उसको तिरिशा करना पड़ेगा, ऐसे, पहले सीधा खड़ा, अमरेला था, ऐसे, उसको तिरिशा करना पड़ेगा, और डाउट अच्छों बोलो, पहले बारिश जो आपकी आती थी, वो ऐसे आ रही थी, अब बारिश ऐसे आ रही है, समझाया, फर्स्ट केस, सेकेंड केस, बोलो, कोई डाउट किसी को, फिरिशा हमरेला करेंगे, समझ रहे हैं, तो इतना एंगल बैंड करेंगे, तो मतलब, रिजल्टन की डिरेक्शन में हा, हाँ, रिजल्टन की डिरेक्शन, बिल्कुल ऐसे देखो, रिखाते हैं, ये, ये जो अ मिराला होगा, ऐसा पकड़ा जायेगा, ये, नियुobenरा जायेगा, इसे पकड़ है कि समझे है विए जैसे रिजल्टन्ट दूगा पकड़ा जाएगा ना कि आ रही है कि गाई तिरिस्टिंट ना रोहा है जो बी कैपिटल वाली डारेंड यारी समझें बच्छे नहीं समझें कोई बोलेगा नहीं बोलेगा चीए ठीक है यह यह जब किए पहले अम रहेले कैसे हुआ करता था ये इसे इंगल बैंड किया कितना एंगल बैंड किया अभी तो तो अभी एंगल तो आएगा बट एमिल थीटा होगा तो अभी आइख वो इसके साथ ऑंगल बनेगा यह यह एंगल फीटा हो याईगा कर दिख रहा है इससे और बलेट कर पा रहे हो दोनों को समझे नहीं समझे साब इस समय हारान चयुक आपका पहले ना सीधा था अब fall रटिकलु करता है अब आपने just S307 बलाओ इसे नियू आ पने इसको इंकलाइन कर दिया अभी तो उच्छ भी पहले बढ़ißt पहले रही बताओ इसाउच मार्या है निया पर इतों इससे अम्रेला yeah is अब यह समझेए थडिन सम्हाइब कर दो यह समझे इस यदिसी गाते हैं क्या प्रोपटी या ठीरिय ऩोड्ही थीटा अंगल हां किसके साथ थीता इस एंगल ओफ ऐंडला, ओफ अंबरेला, तो दोनों थीता अलागे रहा? और उर्ण्ज वाले और उर्इड वाले? अल्ची, दोनों थीता तीटा सेम है, आल्टर्णेंग रह से? लो इ amps, हासर में इस बही हाँ और उर्ण्ज वाले, अलागे हैं यह ना? जरुछ कि इसी का तुल में इस थीसर कैसे सर् रॉज़ाइब नब ऑची इसको इसको अवर्लाइब कर दो अरो को दिखाय तो है ए कि आइ समझेल थे जी तो ये दोनों क्या फरिके इद की खड़ी kia अच्छा ठीके सर्ढ आ गया ए ईगया सर अगया सब्सक्राइब ब four लो यास? अब। लो खेद को आथा है कि आपका पिले अम्ब्रेला भिल्कुल विल्टिकल हुआ करता था, कैसे महलो यह एंचेकला अमारा ऐसा, सीधा था, हम रहाएं कि स्टिक सीधी थी, समझे बच्छा नहीं समझे, ठीक है, फिर बारीश तिरच्छी होई तो आप लें इस स्टिक को तेड़ा कर दिया, वाल लग कितना एंगल बेंड कर दिया, लेटर स्टिक मान दो, लेटर स्टिक आप थीज डिगरी बेंड कर बोलो, भाई, स्टेट्मेंट बोलो यार, आप सुनी नहीं देव अच्छो, हेलो, सार प्लीज एक बार रिपीट कर दो, मेरा कनेक्शन कर गया था, हाँ ची रिपीट कर देतें फिर से, सार थर्टी डिगरी आंगल ओफ अंब्रेला विद रेन, देखो देखो, पहले हमारी पुरहाने वाली वर्टीकल थी, अब उसको बेंड करके ऐसा कर दिया, तीज डिगरी बेंड किया, स्टेट्मेंट वाइस क्या लिखेंगे, सार, अम्रेला इस बेंड बेंड थर्टी डिगरी तो वर्टीकल बोलते हैं इसको, विथ वर्टीकल, समझे नहीं समझे, यहां हो इस एंगल को यह जो एंगल है, इसे क्या बोलेंगे, 30 डिगरी विथ वर्टीकल, वर्टीकल होर्टीकल तो पता ही होगा आप लोगों को, यहां पर मैं मिटा रहूं, मतलब बात आपको समझ में आनी चाहिए, कि जैसे हमने कहते हैं कि एंबेला का क्या एंगल होना चाहिए बारिश पढ़ने पर, हवा चलने पर, तो जो एंगल होना चाहिए वो हाम तोर पर वर्टीकल के साथ एंगल पूछा जाता है, एंगल दो टाइप के होते हैं, और जोंटल के साथ एंगल और वर्टीकल के साथ एंगल, हमारा काम क्या होता है, एंगल विथ वर्टीकल निका तो एक काम करते हूं इस वाले वेक्टर को मैं नीचे ला सकता हूं, यहां ला सकता हूं, अगर इस वेक्टर को नीचे उठा के लाया, तो यह कैसा हो जाएगा, यह v small r है, किसी भी वेक्टर को उठा के रखा जा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह, इसमें कोई भी टेंशन से नीचे अली फिगर में, हमने क्या किया है, हमने बताओ, इसमें क्या चेंज आया, उपर अली फिगर से नीचे ले आए, एंगल तो वही है, यह थीटा एंगल तो निकालना है मैं, अच्छा, अब यहां पर क्या लगाएं अच्छो, मान लो हम लगाते हैं 10 थीटा, 10 प्वाई वी यार, और इससे खिटा एंगल आ सकता है, यह दो फॉमलेज होते हैं, यह एक फॉमला यह हो गया, एंगल के लिए, और एक फॉमला वो गया, तो दो फॉमलेज हैं, हम लोग उस करते हैं, लिख लो अच्छे से, कोशन देते हैं, और बाद में तो फॉमला अप्लिकेबल है, इस केस में तो यह जो मैं था, यह अट्रेस था, और विंट चल रही थी, अगर विंट नहीं चल रही हो, और मैं बॉविंग हो, वह भी वच्छी उसमें ऐसी फॉमला आता है, बट अभी ना उसके वारे में डिसकस नहीं करते हैं, तो अभी आप रूम ज क्योंकि सर, जब हम मूफ कर रहे होते हैं और रही होती है, तो भी हम जो है, अब्रेला को टिल्टेट ही बगड़ते हैं, साही कह रही हो, वह भी होता है, बताएंगे अभी तो जाओ, पहले यह लिख लो, फिर हम कोशन देते हैं, दागे बढ़ते हैं, कुट आउट आउट अगे बड़े, बोलो भाई, है कोई, ये सर, ये सर, पामला लिख लिया, कुशन दे, चलो, जासे बाईन, चलो, फिरएंगा, ये सक्षार्ण ये स्विले करदेशे भाईन, मजिफ बा fund, कैज बीड़े एंगा वि information, फिरएंगारे, कैज लिएंगा, चक monarch labs, पामंदी हैं चलो चंदो नो बतादो एक तो रिजल्टेन डलस टी ओ फ्रेंड रूसरा एंगल विछ वी होल्ड अम्ब्रेला सर विंड कॉंसे डालेक्शन में चल रहे हैं उसमें अच्छी मैटर नहीं करेगा एंगल तो सेम ही रहेगा हमारा अच्छी आएं तोटल बतादो जली से तोटल बताओ 5 रूट 2 और 45 डिग्री हाँ अच्छाबाद सेम अच्छी जली से वर्वी क्यों बुआ है हुआ हो गया हुँआ अच्छाओ लोरीका अर्वान यह सर 5 रूट 2 रहा और आटकू यॉँआ हो गया हुआ हाँ नहीए इंगल भी आगया विज्ञद विज्ञद गया अच्छे विज्ञद आगया नहीं कि यहां पर वर्टिकल हो जाता है किस एंगल किस रेफरेंस के साथ है यह भी लिखना जरूरी होता है मेरे बात क्लिर हुई है नाइए कि आलो जू फरस्ट केस का कहां लगता है कहां लगता है काहां लगता है इसके करना हो कब जब दो से ज्यादा एक जगह पर उनका नेट निकालना हो समझेब अच्छे कि बोलो कि हलो कि है यह सर्थ आगे बढ़े कि अब अच्छों यह तो एक केस है रिन लिड्विड और यह सब लिखना है दूसरा केस वद जिसको हम अब आपको बनाते हैं हम अब आपको जाते हैं रिवर और टको नहीं करओं sudrab exp Canada लूद यह भी व सेमर चेस के अधर आता है चलो pregunta करते हैं कए जीवर एंड स्विमर केस चले अच्छो सर यह पेक्टर एडिशन जैसे मतलब यह ऐसे कुछी केसे में होता है यह ऐसे बहुत सारे केसे में जो लग सकता है इंफानाइट केसे अच्छी हजारों केसे होते हैं कि हमारे स्लेवर्स में करिकुलम में दो-तिन केस दरके हैं बस हर जगर लगता है और एक्ट्र? हमें वस दो-तिन केसे से ठोड़ा समझ जाते हैं कि वह कैसे-कैसे लगा सकते हैं समझा अच्छीं? आगे बड़े? चलब एक है river and swimmer cases में भी दू case होते हैं, एक shortest path और एक shortest time, पहला आता है shortest path वेक्टर तो यार बहुत ही important quantity in real life में हर जगा भी लग सकता है, जैसे होता क्या है, जैसे मान लोग ये river है इदर बहरी है, ऐसे बहरी है right side इसे dus warranty of river ठीक है, एक swimmer को ठीक अपोसिट पोइंट पे पहुंचना है कि अगर हो सीधा जाएगा 所以мер के velocity وی सकत्रह बच्चेव वयल ये कैसे बच्चव वेलटरी को प्रिवर को डाउट किसी को बोलो कोई है कोई है अगर सीधा जाने की पुश्ची सर आपने वी आर के बाद क्या बोला वी आरे वेलोस इस वेलोस्टी विए मेरी आवाज कट रही है कि आपका नेट किस चीज का अच्छी आपके क्या कौंछ नेट लगा हुए बताना हाथ वे सभी नहीं काम करें अच्छी जीओ पर चलाओ उस्टी आ पका नेट बहुत कटता है अपको पर प्लम आख को नेट मेरी इस हालो ने उसको चॉछ अपको नो नेट च्क करा अच्छी एच्छ से नेट च्क कराऊची फोन का नेट यूज कर लो यार बता है अगर जैसे फोन थोड़ा बहुत भी net रहा था तो मैंने फिर चिप्ट कर लिया अब फिर से ठीक हो गयां टावर खराब हो गई थी अभी और अब ठीक हो गई टावर फिर से तो यही अच्छी दिक्कत आती है आप मेरी भी आवाज दिक्कत करी थी बीच में एक दूजिन तो यह अगर वह सीधा चलेगा निसान तो क्या वह उस पार पहुंच जाएगा एसे एसे भी पहुंच जाएगा यहां कहीं और पहुंच साबैज बच्चों में विल्यकुल तो अब इसको मतलब की अगर देखा जाहेjang तो तिरच्छा ना पहुंचे उसके लिए उसको क्या करना चाहिए आपके साथ से वह सीधा पहुंचना है अगर उसको असे जाना है और इसको तिर्छा जाना चाहिए अगर वह इस डारेक्शन में जाएगा तो जाके वह एसे पहुंच पाएगा इसको ना लेके हम इसको ले लेते हैं इसको ले लेते हैं इसको और डाउट वेच्टों बोलो बोलो बाई बोलो हैं अलो इसको रहे हैं अब आणेरा वाले केस पे साफ लिखा पॉर्टिफाइव डिगरी विथ वर्टिकल अम पता हें कि हम व्यक्त आणेर ने हमिन सब्सक्रिप्शन उसका होना चाहिए कि कि साथ लिया रहा है अब बच्चों देखो actually क्या है कि वो बंदा A से B पहुंचेगा सीधा सीधा अगर वो specific angle पर निकला है ठीक उसी proper angle पर निकला है तो A से B पहुंचेगा कैसे पहुंचेगा क्या concept है इसके लिए हम आपको सिखाते हैं इसके लिए आपको resolution सीखना पड़ेगा मान लो हम swimmer की velocity को resolve कर देते हैं तो कंपोनेंट में तोड़ देते हैं विए स्विमर की वेलस्टी के दो कंपोनेंट ले लेते हैं एक यह और एक यह हो जाएगा एक कॉस्टिटा और एक साइंटिटा तोड़ दें अच्छों कर दें नीचे वाला हो जाएगा वी एस कॉस्टि कोई ड़ुट किसी काम कार नहीं है जाम कर लोगर पहली होगशनद रॉल कर लोगर कर लो फिकर कर लो तो पहले दो कर hop दो अप ли में कर लिए साथ साथ है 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 चलो च्वांगे बढ़ते हैं अब वी एस को रिजॉल्व कर दिया तब वी एस को मिटा देते हैं जब किसी वैक्टर कर दिया तो स्की सिग्निफिकेंस अब बात है कि ना वह बंदा राइट साइड जा रहा है एसे ना राइट खिसा कर रहा है ना लेट खिसा कर रहा है कि यह वी और वियस कॉस्ट एटा एक दूसरे को केंसल कर देंगे अच्छा हूं जैसे एक रीवर की वेलोसिटी जो है वो उसको राइट की तरफ धकेल रही है देखरें बच्छों रीवर की वेलोसिटी उसको राइट की तरफ धकेल रही है और स्विमर की वेलोसिटी का कॉस कंपोनेंट उसको लेफ्ट की तरफ धकेल रहा है और यह तुनों अगर एक दूसरे के बराबर होते हैं तो ना ही वो राइट की तरफ जाएगा ना लेफ्ट सिर्फ सीधा जा पाएगा यह समझे हैं नहीं समझे कोई बच्चा बोले डाउट किसी को बताओ बोलो भाई नो सर देखो यहां पर दो एक है वेलोसिटी ओफ रिवर एक है वेलोसिटी ओफ रिवर राइट साइड धकेल रही है यह समझ में आ रहा है वेलोसिटी ओफ रिवर राइट साइड धकेल रही है और वेलोसिटी ओफ रिवर राइट साइड धकेल रही है और वेलो दोनों ही velocity एक दूसरे को cancel कर दें तो ना बंदा राइट जाएगा ना लेफ्ट जाएगा सिधा-सिधा जाएगा सिर्फ यह दोनों एक दूसरे को cancel कर देते हैं Cancel each other अर्मान बता उससे फायदा क्या होगा जाया है तो उससे जाएट नहीं लगानी पड़ें जा सकते हैं मतलब कि ऑल्की राइट नहीं वह राइट साई लोड़के का नहीं राइट अर्वार नैंश्य पर जासकता इसे, नीनने दूसर्ट में एक दूसर्ट कर दिया और सिर्फ आखरी में बचा क्या कौन सा stylish विए हम पार लगा रहे है इस ताइं पार लगाने का काम कॉन कर रह रहा है मान लो कि विट खुछ भी in और माननो डब्ली माननों कुछ सब्सक्राइब करने में लिपना लगेगा कि इस चिंग कितना इस्टन से इसे में रीवर क्रॉस करने Vs sin theta अब ऐसा क्यों अच्छो swimmer की velocity तो Vs थी हमने Vs sin theta ही क्यों लिया swimmer की velocity का सिर्फ sin component क्यों लिया कोई बच्चा बताएगा यहाँ पर सर क्योंकि cos component कट गया था cos component तो कट गया था और वैसे भी जो sin component है वो ही सिर्फ उपर की direction में लग रहा है है वो ही cross कराने का काम करेगा cos component तो Uसको left side ले जा रहा है क्या cos component उसको cross करा सकता है यह किसी case में cross करा सकता है cos component का क्या काम है एक तरtransla left side की तरफ धखेलना sign component का काम है cross कराना तो यहां cos component वैसे भी किसी काम कराका नहीं अगर cancel ना भी होता समँझरे वच्छों सुनगे वच्छों केंसल न भी होता तो स्कों डेफ्ट की तरफ लेकर आरह था साइन कोम्पॉनिन क्रॉस कहा रहा दो कॉस करा रहा थे यह समझे नहीं समझे जैसे कोई भी उसकी कुछी है यह कुछ है यह है वेलोसिटी ठीक है दो कम्पोनेंट हुए उसकी वेलोसिटी के यह वह V-Cos Theta और यह वह V-Sign Theta जो साइन कम्पोनेंट है वो आगे उदर ले जाने के लिए responsible है उसकी responsibility आगे की और कॉस कम्पोनेंट की responsibility सीच किये हर बंदा अपना function निभाता है यहां क्रॉस कराने के responsibility कौन से component पर है बताओ V-Sign Theta V-Sign Theta V-Sign Theta V-Sign Theta ही cross करा रहा है क्योंकि वह वह ही ऊपर की आगे बढ़ते हैं कोशन देते हैं कोई कोशन को ना जो मैं दूँ जल्ल बाजी में आंसर मत दे दे ना कोई बच्चा ऐसा नहों कि सर्य एंगल होगा यह यह होगा कोई भी जल्ल बाजी नहीं ऐसा नहीं है कि आप जल्ली आंसर दे दोगे तो मैं खुश हो जाओंगा अगर आपका अंसर सही होगा तो मैं बताओंगा क्योंकि अच्छो कोशन को बहुत ध्धान से सुनना और ध्धान से पढ़ना पूरा चलो एक बंदे को शौटेस्ट पाथ में रीवर क्रॉस करनी है सोच समझ के आंसर दे न अच्छो जल्ली बाज़ी मत दे न पूरा सोच ले न छोटेस्ट पाथ में रीवर क्रॉस करनी है जब वो स्विम करता है तो वो 12 मीटर पर सेकिंड से स्विम कर सकता है और रीवर की स्पीड है 6 मीटर पर सेकिंड उसको कितने एंगल पर जम करना चाहिए विथ वेलोसिटी ओफ रीवर मैं अभी इसमें कुछ बताऊंगा नहीं मुझसे कुछ पूछना नहीं हुच्छों कि सरी यह क्या है वो क्या है हम कुछ नहीं बताएंगे कोशन आप लोगों को दिया गया है आप लोगों को दिमाग चलेगा मैं जब आँ बताऊंगा तो आंसर बताऊंगा कोई भी कुछ नहीं पूछेगा अपने दिमाग लगाएंगे सिर्फ ठीक हैं लेकों फाइंड एंगल ओफ वेलोसिटी ओव स्विमर विथ वेलोसिटी ओफ रिवर फॉर शॉर्टेस पाथ कितने एंगल पे वो चले ताकि शॉर्टेस पाथ हो और अगर यह फ़र्स्ट पॉइंट यह तो फ़र्स्ट हुआ इफ विट्ट ओफ रिवर इस कि त्वेल मीटर है हाउ मच टाइम टेक टाइम टेक टू क्रॉस रिवर इस तरफ आपकी स्पॉंसिविल्टी कि किससे आपका निमांग पड़ेगा अगर मैं बता दूंगा तो दिमांग नहीं बढ़ पाएगा आप लोंगा कभी भी जिन्दगी में झाल वोई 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 सब्सक्राइब सोच लो अच्छे फिर से एक बार क्योंकि ए आंसर गलत नहीं होना चाहिए जो भी कहो आंसर गलत नहीं होना चाहिए जल्ले बाजी में आंसर गलत मत दे रेना क्या अंगला है आपका 60 डिग्री नहीं हो अच्छे नहीं है खीटा 60 डिग्री है बट हम जो एंगल पूछें वो 60 डिग्री नहीं है यही तो जल्ले बाजी है देखो खीटा इस 60 डिग्री बट वी अर नॉट आस्किंग पॉर्ट कीटा कि बताओ भाई कोई बच्चा बताएगा होनार हमारे क्या एंगल होगा 30 डिग्री तो के मत मारो बच्चों चांस रोग एंगल विद वर्टिकल तो वही होगा वर्टिकल नहीं होच्छों पढ़ो एंगल अफ सिमर विद रीवर्ट वर्टिकल नहीं है पढ़ो फर्स्ट कोईशन को धंग से पढ़ो आप तो फिजिक्स विच्चे ऐसा सब्जेक्ट है जब तक अगर आप कोईशन ही गलत पढ़ लोगे तो आंसर कहीं का कहीं पहुंच जाएगा करें पहले बता आपको थीटा कितना है थीटा कितना है 60 डिगरी 60 डिगरी किसमें बताए 120 बताओ 120 ही है 120 ही है कैसे इदर देखो इदर देखो 120 ही है कैसे इदर देखो यह स्विमर है यह रीवर है ठीक है हमने इस एंगल को अभी थीटा माना था जो कि 60 डिगरी आया बट मैंने आपसे कौन सा एंगल पूछा है कोशन दुबारा जहांको और देखो मैंने कौन से इंगल पूछा मैंने कए पड़ का इंगल का इंगल कौन सा है कि यह अधमर पूछा मैंने कोशन पता है कि समझे समझे बोलो भाई बोलो यह एंगल पूछा मैंने आपसे और यह एंगल लिनियर पेर लगाऊगे तो 120 डिग्री आएगा तभी मैं आपसे बार बर पहले ही कह रहा था कि जब भी करना को सोच समझ के करना डारेत आंसर दोगी गलत हो जाएगा दोगा तो यहां यहां पे आपसे पूछें श्विमर और रिवर के बीचका अंगल यहां पे यह वाला एंगल है यह वाला एंगल है यह एंगल वन टुटेंटी डिग्री है अंधे हैं नहीं समझें